ये मैग्नेट है, ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ये ऐसे रख दिया मैग्नेट, ऐसे हमने ये रखा हुआ है, ये बाइसेक्टर है इसका, ये इसको कहते हैं ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन। क्या कहते हैं? तो, तो हेडिंग चेंज होगी ना, at an equatorial, equatorial line, equatorial line पे हम दिखाएंगे, E Q U A equatorial line. दूसरा इंग्लिश क्या होती है इसकी? ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन, ठीक है। तो पहले तो ये डिस्टेंस जरूरत पड़ेगी ना हमको, ये वाली डिस्टेंस, ये डिस्टेंस क्या निकलेगी? Under root R square plus L square, और ये डिस्टेंस क्या निकलेगी? Under root R square plus, आपको ध्यान से दिख रहा होगा मैं मैग्नेट का कॉर्नर नहीं ले रहा हूँ, ये जो मैं लेंथ ले रहा हूँ ये मैग्नेट की लेंथ नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये साउथ पोल से लेंथ है, ये, ये नॉर्थ पोल से लेंथ है। आपको याद होगा हमने एक मैग्नेटिक लेंथ बताई थी, एक ज्योमेट्रिकल लेंथ बताई थी, आप भी समझ लीजिएगा। ये जो मैग्नेट होता है ना, ये मैग्नेट, इसका नॉर्थ साउथ थोड़ा अंदर होता है ये, तो ये आपकी मैग्नेटिक लेंथ है, तो इस लेंथ के बारे में हम बात कर रहे हैं, और ये आपकी ज्योमेट्रिकल लेंथ है पूरी, ठीक है। ज्योमेट्रिकल लेंथ थोड़ा सा बड़ी होती है, ठीक है। ये कैसे किया था ये हमने बता दिया था। अब देखो ध्यान से, तो magnetic field, direct magnetic field ही ना लिख दें, magnetic field ही लिख दें, फॉर्मूला तो हमको मालूम है ना आपको। तो magnetic field, M field at P due to N pole, north pole की वजह से, उसका इंडिकेशन क्या लिखेंगे हम? Mu N. क्या फॉर्मूला होता है? Mu naught upon four pi, formula क्या होता है? क्यू अपॉन आर स्क्वायर। तो क्यू एम और आर स्क्वायर बोले तो इसका स्क्वायर करोगे ना तो आएगा R square plus L square. Direction क्या होगी? नॉर्थ से दूर, ठीक है। अब अच्छा, इसके पहले वाले में यूनिट यूनिट ना लिखिएगा, magnetic field डायरेक्ट लिखो उसमें फॉर्मूला, ठीक है। तो ये नॉर्थ से दूर, ये magnetic field हो गया ड्यू टू दिस। वो हमने जो यूनिट नॉर्थ पोल रखा था वो मत रखिएगा, डायरेक्ट फॉर्मूला भी अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। वो तो हम फोर्स से इंटेंसिटी निकाल रहे थे, फोर्स अपान जो है चार्ज करके, फोर्स अपान पोल स्ट्रेंथ करके, ठीक है। अच्छा, magnetic field due to south जब निकालेंगे तो mu naught upon four pi Q M upon, ये भी होगा R square plus L square, और डायरेक्शन क्या होगा? साउथ की ओर, यहाँ पर होगा बी एस। दोनों की वैल्यू सेम है ना, तो दोनों का रिजल्टेंट निकालने का तरीका क्या होता है? एक तो कंपोनेंट फॉर्म था, याद करिए आप, देखो बी एन और बी एस की वैल्यू सेम है ना, तो जब दोनों की वैल्यू सेम है तो इनका रिजल्टेंट बिल्कुल बीचों बीच से जाएगा, तो इसका रिजल्टेंट बिल्कुल बीचों बीच से चला गया, ये magnetic field, net magnetic field हो गया। अब देखो ध्यान से, ये ट्रायंगल दिख रहा है आपको, इस ट्रायंगल में ये दोनों साइडें इक्वल हैं, साइडें इक्वल हैं, साइड्स इक्वल हैं। Hindi में साइडें इक्वल हैं, हम लोग बोल सकते हैं, हमने Hindi हिंदू Hindi को बोल सकते हैं, साइडें इक्वल हैं। तो ये दोनों एंगल भी इक्वल होंगे। तो भैया ये अगर थीटा, ये थीटा है तो पूरा एंगल कितना होगा? टू थीटा, एक्सटीरियर एंगल, ठीक है। तो ये तो एंगल कितना होगा? थीटा, और ये एंगल कितना होगा? थीटा। तो देखिए दो फोर्सेस का रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला हमने पढ़ा है वेक्टर में, R square is equal to P square plus Q square plus two P Q cos theta. या तो ये फार्मूला अप्लाई कर दें, उसके लिए हम एंगल कितना लेंगे यहाँ पर? टू थीटा। दूसरा तरीका क्या होता है, देखो ये है आपका बी एन, ठीक है, और ये है आपका बी एस, और ये है आपका रिजल्टेंट, ये है आपका थीटा, ये है आपका थीटा। बी एन और बी एस की वैल्यू कैसी है? सेम है। बी एन का थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होता है? बी एन कॉस थीटा, और वर्टिकल कंपोनेंट क्या होता है? B N sine theta. B S का जो इधर कंपोनेंट होगा वो क्या होगा? बी एस कॉस थीटा, और वर्टिकल क्या होगा? बी एस साइन थीटा। ये दोनों वैल्यू कैसी हैं? They are equal and opposite, तो they will cancel each other. तो नेट magnetic field में दोनों क्या हो जाएंगी? ऐड हो जाएंगी ना। तो नेट magnetic field जब निकालेंगे, net M field B is equal to क्या होगा? B N plus B S और कॉस थीटा कर दीजिए आप बाहर। देखो ध्यान से, बी एन बी एस की वैल्यू सेम है ना, तो दोनों को ऐड करोगे तो टू टाइम्स हो जाएगा, तो ये आ जाएगा mu naught upon four pi Q M upon R square plus L square into two cos theta. यहां तक पहुंचिए। अब यहां पर कॉस थीटा की वैल्यू रख दीजिए, तो बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? Mu naught upon four pi into Q M upon R square plus L square into two L upon hypotenuse हो जाएगा ना, तो L upon under root R square plus L square. जरा डिनोमिनेटर को ध्यान से देखिए, तो ये ऊपर तो two Q M into L हो गया, और नीचे देखिए क्या हो गया, R square plus L square power three by two. फिर एल स्क्वायर किसके साथ फंस गया? आर के साथ, तो इसको क्या करेंगे? नेग्लेक्ट कर देंगे। तो आप क्या लिखेंगे? As L is less and less than R, so नेग्लेक्टिंग, मतलब रहीम दास जी लिख गए थे, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, और जहाँ क्या काम आए सुई काह करे तलवार, और फिजिक्स कहती फिजिक्स कहे रहीम से <laughs> लघु को दीजिए डार, हैं नहीं दीजिए मार, डार नहीं, मतलब खुलेआम बेइज्जती कर दी इसकी। मतलब एल स्क्वायर बेचारा जहाँ पर इसका कोई औकात नहीं है, यहाँ पर तो उसको नहीं छोड़ा और यहाँ पर उसको छोड़ दिया। तो इसको कहते हैं फिजिक्स में छोटे व्यक्ति की खुलेआम बेइज्जती करना। तो यही क्या लिखा है, ये एम लिखा है ना, और नीचे क्या होगा आर पावर थ्री। ये प्रूफ हो गया नहीं हो गया, है ना। जहाँ एम क्या है, M is equal to Q M into two L, that magnetic dipole moment. ठीक है, नोट करिए जरा इसकी डायरेक्शन देखिए, क्या ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है, है ना। और मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होती है, साउथ टू नॉर्थ, यानी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट तो इधर जाएगा और magnetic field इधर जाएगा, तो they both are anti parallel. तो if you write in the vector form, तो यहाँ वेक्टर चढ़ा के क्या करेंगे, यहाँ पर नेगेटिव साइन कर देंगे। और एक चीज़ और, इक्वेटोरियल में जो वैल्यू आई है एम और एक्सिस में आई है टू एम, तो एक्सिस का जो magnetic field होता है वो इक्वेटोरियल से टू टाइम्स होता है। तो कभी-कभी ये डायरेक्ट रिजल्ट आता है, ठीक है। नीट वगैरह में पूछ लिया जाता है कि डबल होता है, ये आपको याद होना चाहिए। नोट करिए।